Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. आज हम देखेंगे कि कैसे हम मॉड्यूल बनाते हैं, लेकिन हम टेस्ट स्क्रिप्ट्स का नहीं, एक पीस ऑफ कोड जो रेपिटेटिवली यूज हो रहा है उसको मॉड्यूल्स में बनाते हैं। फॉर एग्जांपल आपने, अ, हमने पहले डिस्कस किया था कि कैसे हम टेस्ट स्क्रिप्ट्स को मॉड्यूल्स में चेंज कर रहे थे, लेकिन उस केस में क्या था कि सेम चीज को हम बार-बार लिख भी रहे थे, तो जो प्रॉब्लम थी वो ओवरकम नहीं हुई थी। लेकिन अगर आप जो लाइब्रेरी बेस्ड फ्रेमवर्क है उसको यूज करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे आप यूज कर सकते हैं सेम कोड को बार-बार। फॉर एग्जाम्पल हमने एसक्यूएल को यूज किया था पहले एक डेटा आउट पिक करने के लिए, तो अगर मैं उसको यहाँ पर क्वेरी एग्जीक्यूट करा रहा था तो मैं यहाँ पर बार-बार कोड लिख रहा था कि ये सब परफॉर्म करो और उसके बाद मेरी क्वेरी एग्जीक्यूट करो। तो वो करने के बजाय अगर मैं उसको एक पर्टिकुलर मेथड बना दूँ और उसके बाद क्वेरीज पास करूँ, जैसे हम, अ, स्टेटमेंट पास करूँ, तो बार-बार एग्जीक्यूट करेगा उसी क्वेरी को, तो जो ये मेरी क्वेरी है वो चेंज हो जाएगी। ऐसे ही मैं यहाँ पर जो ये वैल्यूज है इसको मैं किसी प्रॉपर्टी फाइल से उठाऊं जो हमने डिस्कस किया था, तो ये सब चीजें मेरे, अ, जो कॉन्फ़िगरेशन है उसको बहुत आसान कर देगी। तो यहाँ पर हम वापस उस क्लास में जाते हैं जो हमारी एसक्यूएल क्लास थी। अब जब मैं इसे एग्जीक्यूट कर रहा हूँ एज अ एक चंक ऑफ कोड जो मैंने लीनियर वे में लिखा हुआ है, तो ये लीनियर स्क्रिप्टिंग ही है, तो यहाँ पर मेरी क्वेरी एग्जीक्यूट हो गई। अब मैं क्या करता हूँ, let's say हम फिर से एक पैकेज बनाते हैं, लाइब्रेरीज। तो यहाँ पर मैं एक क्लास बनाता हूँ जिसको मैं कहूँगा एसक्यूएल हेल्पर। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो मेरा एसक्यूएल का ये कोड था मैं अगर इसे यहाँ पर लिख देता हूँ, ऑब्वियसली मैं यहाँ पर मेन मेथड नहीं बनाऊंगा, पब्लिक वॉइड या रिजल्ट सेट रिटर्न करवा रहा हूँ इससे मैं, पब्लिक रिजल्ट सेट जो भी मेरा है एग्जीक्यूट क्वेरी, और ये मेथड यहाँ पास कर दिया। अब मुझे ये रिजल्ट सेट जो है वो रिटर्न कराना है, तो ये जो मेरा रिजल्ट सेट है आर एस, यहाँ मुझे रिटर्न कराना है क्योंकि मेरा रिटर्न टाइप मैंने चेंज कर दिया। तो उसके बाद जब मैं यहाँ पर रिटर्न कराऊँगा तो रिजल्ट सेट को यहाँ इनिशियलाइज कर दिया और यहाँ पर ये रिटर्न कर दिया। और आप चाहे तो इसे वैसे भी एग्जीक्यूट करा सकते हैं, लेकिन let's say हम इसमें एक स्ट्रिंग पास करते हैं जो क्वेरी है। तो यहाँ पर जो ये क्वेरी है ये मैं उठा लेता हूँ और यहाँ पर स्ट्रिंग पास कर देता हूँ क्वेरी। अब इसके बाद यहाँ पर हम एक टेस्ट क्लास बनाते हैं let's say, और यहाँ पर हम मेन मेथड डिफाइन करेंगे और इसको हम स्टैटिक बना देंगे। तो SQL helper dot execute query, तो क्वेरी जो होगी वो मेरी होगी वही जो हमने वहाँ यूज कर रखी थी, select star from data point. तो यहाँ पर हम क्वेरी एग्जीक्यूट कर रहे हैं और उसके बाद हम इस मेथड को एग्जीक्यूट करेंगे और उसने सेम क्वेरी वैसे ही एग्जीक्यूट कर दी। तो यहाँ पर जो हम रिजल्ट सेट यहाँ पर प्रिंट करवा रहे हैं उसको हम क्या करेंगे, क्योंकि हम रिटर्न तो कर ही रहे हैं उस रिजल्ट को, तो यहाँ से हटा के ये यहाँ पर उठा लिया, हम इसे यहाँ पर, यहाँ पर जो मेरा ये पूरा स्टेटमेंट है एक्सट्रैक्ट करने का डेटा को, उसे मैं एक और मेथड में बनाता हूँ, पब्लिक वॉइड प्रिंट रिजल्ट्स। यहाँ पर जो मेरा है वो मेरा रिजल्ट सेट पास होगा।
तो यहाँ पर मेरा रिजल्ट सेट पास हो गया, इसे ट्राई कैच में डालेंगे। अब जब मैंने ये रिजल्ट सेट यहाँ पास किया तो ये मैं यहाँ पर रिजल्ट सेट लेके यहाँ आर एस बना दिया, एक रिजल्ट सेट, इसको इंपोर्ट करेंगे। इस मेथड को भी हमने स्टैटिक बनाना है और उसके बाद SQL helper dot print results और आर एस इसमें पास करेंगे। अब इसे एग्जीक्यूट करेंगे फिर से, तो यहाँ पर वो क्लोज कर दिया था क्योंकि हमने ऊपर, तो ये क्लोज हो चुका है क्योंकि ऊपर, तो यहाँ पर से ये हटा के हमें यहीं पर लिखना पड़ेगा वो, तो हमने ये यहीं पर लिख दिया वापस क्योंकि ये कनेक्शन क्लोज हो चुका है तो यहाँ नहीं यूज हो पाएगा, पर इसको हम आगे यहाँ पर यूज कर सकते हैं रिजल्ट सेट को। और ऐसे कुछ भी प्रिंट कराना है या कुछ भी यूज करना है वो कर सकते हैं। इसके अलावा हमें पता है कि हम कैसे इनको प्रॉपर्टी फाइल्स में डाल के, जैसे हमारे पास टेस्ट डॉट प्रॉपर्टीज है अभी भी जो हम पहले यूज कर रहे थे, इसे जब खोलेंगे तो आपका J D B C U R L में एक वैल्यू है और उसके अलावा आपकी अलग एक और वैल्यू आएगी जो आपकी डी बी यू आर एल है, ये यहाँ पर आ गई। अब ये वैल्यूज यहाँ पर आ गई तो इसके बाद हम इसे प्रॉपर्टी फाइल से उठा सकते हैं। प्रॉपर्टी फाइल्स का लेट्स से हमारे पास एक मेथड बना लेते हैं, public void read property files. अब जब हम ये रीड करेंगे तो वही प्रॉपर्टीज का एक ऑब्जेक्ट जैसे हमने पहले बना रखा था, प्रॉपर्टी का एक ऑब्जेक्ट, ये सब कुछ हम यूज कर सकते हैं। तो इसको हम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं अभी यहाँ पे। अभी के लिए मैं इसे पूरी इसी क्लास में ही बना रहा हूँ, आप इसे डिफरेंट क्लास में भी बना सकते हैं। तो ये आपका प्रॉपर्टी हो गया। तो आप चाहें इससे जो भी रिटर्न करवाना चाहे आप वो रिटर्न करवा सकते हैं। Let's say आपने ये प्रॉपर्टी रीड प्रॉपर्टी फ़ाइल के लिए ये ऑब्जेक्ट्स बनाए और उसके बाद आप क्या कह रहे हैं कि जो भी मुझे वैल्यू चाहिए वो ये रिटर्न करता है। Let's say string return करता है, तो यहाँ रिटर्न आएगा और यहाँ मेरी एक की आएगी पैरामीटर में। तो यहाँ पर जो मेरा, जैसे हम पहले क्या कर रहे थे, पहले उसको सिंपल प्रिंट करवा रहे थे, यहाँ पर प्रॉपर्टी डॉट गेट ये प्रिंट करवा रहे थे। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, प्रॉपर्टी डॉट गेट और जो भी मेरी की पास हुई है उसकी वैल्यू रिटर्न करा दो। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर रीड प्रॉपर्टी को कॉल करेंगे और उसमें की पास कर देंगे। ऐसे ही हम नीचे एक रीड प्रॉपर्टी से की पास करेंगे। की हमारी क्या है, जेडीबीसी ड्राइवर और डीबी यूआरएल। तो अब हमारी वैल्यूज प्रॉपर्टी फाइल से उठ रही है। तो अब हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ कुछ एरर रह गई I think. Read property जो हमारी फाइल है ये थोड़ा मेथड नेम डिफरेंट रह गया, और उसके बाद उसे एग्जीक्यूट कर देते हैं। तो उसने सब कुछ जो वैल्यूज है वो प्रॉपर्टी फाइल से उठा के एग्जीक्यूट कर दी। तो हमारे पास अब दो लाइब्रेरीज बन गई, एक मेरी ये सीक्वल की है और एक मेरी ये प्रॉपर्टी फाइल की है। तो यहाँ पर मैं एक और क्लास बना देता हूँ, let's say new class property helper. इसमें मैं ये मेथड बना देता हूँ और जो ये मेरे मेथड्स कॉल हो रहे हैं यहाँ पर वो अब property helper dot read property file ऐसे कॉल होंगे। अब इसके बाद मैं यहाँ पर इसको फिर से एग्जीक्यूट करता हूँ।
तो सेम चीज़ एग्जीक्यूट हो गई और मेरे पास अब दो हेल्पर फाइल्स हैं, यानी कि दो लाइब्रेरीज मैंने बना दी। तो ऐसे आप डिफरेंट लाइब्रेरीज बना सकते हैं, आप छोटी से बड़ी, जैसे हमने एसक्यूएल प्रॉपर्टी फाइल, अगर आप यहाँ पर जैसे क्लिक करवा रहे हैं अलर्ट के लिए तो आप यहाँ पर भी एक लाइब्रेरी फाइल बना सकते हैं। तो जो भी आपको परफॉर्म कराना है आप यहाँ पर एक लाइब्रेरीज बना के उसके हिसाब से भी डिफरेंट हेल्पर्स या यूटिलिटीज ये सब बना सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, आगे हम देखेंगे कि कैसे हम डेटा और कीवर्ड ड्रिवन अप्रोचेस को टैकल करते हैं। Thank you.